हेलो डियर स्टूडेंट्स तो स्वागत है आप सब बच्चों का एक बार फिर हमारी हिंदी ग्रामर की क्लास में, जिसमें आज मैं आपका कॉन्सेप्ट पूरा अच्छी तरह क्लियर करने वाली हूँ, anopcharik Patra का, विज्ञापन लेखन और apatit gadyansh, कैसे आप इनको सॉल्व कर सकते हो और कैसे इसमें आपको फुल नंबर मिल सकते हैं। ये वीडियो डियर स्टूडेंट आप लोगों के लिए है और आ, मतलब ज़्यादातर बच्चे मैंने देखा है अनु आ, आ, जो anopcharik Patra होता है उसमें उनको लिखना नहीं आता है, वो अच्छी तरह लिख नहीं पाते हैं और विज्ञापन लेखन पता नहीं क्या उल्टा सीधा बना देते हैं और बेकार नंबर मिलते हैं उसमें भी, और apatit gadyansh में बिल्कुल अपोजिट आंसर लिख के आते हैं। तो क्या ये सारी समस्या से आप भी गुजर रहे हैं? तो इसके बाद आप नहीं गुजरेंगे, क्योंकि ये जो आपकी सारी समस्याएँ हैं ये आज आपकी हल होने वाली है आपके सिर्फ इसी वीडियो में। तो बस आपको क्या करना है, आपको वीडियो एंड तक देखनी है और उससे पहले मैं वीडियो स्टार्ट करूँ प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe कर दीजिए, बिकॉज हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते हैं जिससे कि आप कॉन्सेप्ट बिल्कुल आपका क्लियर हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इस एक वीडियो में पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला है। देखिए डियर स्टूडेंट, सबसे पहले मैं बात करूँगी anopcharik Patra की। ठीक है, anopcharik Patra का जो फॉर्मेट है, जो कि आपका नया फॉर्मेट आया है एज ए सी बी एस ई, क्योंकि सी बी एस ई हर बार आपका जो है फॉर्मेट चेंज करते रहते हैं पत्र लेखन का। तो पत्र लेखन का फॉर्मेट मैं आपसे शेयर करती हूँ आज ही। तो देखिए डियर स्टूडेंट, पत्र में आप लोग जो है फॉर्मल लेटर होता है, एक होता है इनफॉर्मल लेटर। अब देखिए डिफरेंट चीज़ होती है। फॉर्मल इनफॉर्मल लेटर जो है आपका, अब उसमें भी सबसे पहले आता है प्रेषक का पता। प्रेषक का पता आपका सबसे पहले आएगा आपका, ठीक है। प्रेषक का पता आने करने के बाद, प्रेषक का पता यानी कि आपका पता, आप कहाँ से अपना लेटर भेज रहे हो, ठीक है। आप जो लेटर लिख रहे हो आप अपना एड्रेस लिखोगे सबसे पहले ऊपर। उसके बाद एक लाइन छोड़ के आप लोग लिखोगे दिनांक। क्या लिखोगे आप? दिनांक लिखोगे एक लाइन छोड़ के। अनौपचारिक के लिए बता रही हूँ मैं आपको, नॉर्मल फॉर्मेट फॉर अनौपचारिक। प्राप्तकर्ता, प्राप्तकर्ता को आप लोग क्या करोगे, संबोधन करोगे कि आ, मेरे प्रिय पिताजी, ऐसे करके जैसे भी आप बोल रहे हो, सादर प्रणाम, ये सारी चीज़ें आप लोग करोगे। नीचे का कंटेंट फिर आप लिखोगे, ठीक है, बिना गैप छोड़े अच्छी तरह नीचे का आप लोग कंटेंट लिखोगे। उसके बाद एक गैप छोड़ के जब आप लोग एक गैप छोड़ोगे और फिर लिखोगे आपकी आज्ञाकारी पुत्री या आपका आज्ञाकारी पुत्र, और नीचे आप लोग लिख दोगे क ख ग, क्योंकि अगर आप लोग अपना नाम लिखते हैं तो बोर्ड एग्जाम में टीचर जो है मार्क्स काटते हैं, ठीक है। बोर्ड एग्जाम की preparation class eighth class ninth से स्टार्ट होने लग जाती है। अगर आपने देखा होगा ज़्यादातर आपके स्कूल वाले जो है प्रिपरेशन करना स्टार्ट भी कर दिया होगा, ठीक है। तो फटाफट देखते हैं एक एग्जाम्पल हमारे यहाँ पत्र लेखन का, ताकि कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाए बिल्कुल और कभी हटे ना दिमाग से। देखिए डियर स्टूडेंट, पत्र लेखन एक ऐसी चीज़ है जिसमें जो है बहुत से बच्चों के नंबर चले जाते हैं और मतलब नंबर उसमें आ आ बिल्कुल आराम से सकते हैं, बट आ नहीं पाते हैं क्योंकि बच्चे कुछ स्मॉल स्मॉल मिस्टेक कर देते हैं जो कि उनको नहीं करनी। अनौपचारिक का फॉर्मेट मैं पहले ही बता चुकी हूँ। औपचारिक में किसी और कभी वीडियो में लाऊँगी, लेकिन अभी अनौपचारिक के लिए फ़िलहाल पहले ऊपर आएगा प्रेषक का पता, यानी कि आप लेटर जो लिख रहे हो, कहाँ से लेटर लिख रहे हो, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप दोगे। उसके बाद एक लाइन छोड़ के आपने लिखोगे दिनांक। दिनांक लिखने के बाद संबोधन, आदरणीय, पूजनीय, पिता, प्रिय, है ना, ये सारे आप लोग लिखोगे। जैसे मैंने कहा आदरणीय पिताजी सादर प्रणाम, फिर आप अभिवादन लिखोगे ये सादर प्रणाम, और पता नहीं आप लोग कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। प्रथम अनुच्छेद यानी कि पहला अनुच्छेद आप लोग लिखोगे, द्वितीय अनुच्छेद यानी कि दो पैराग्राफ में आप लोग अपना लेटर लिखोगे। एक पैराग्राफ में आपने कुछ लिखा, दूसरे में आप लोग कुछ लिखोगे, और फिर तीसरा अगर आप पैराग्राफ लिखते हो, तीन अगर पैराग्राफ आप लोग लेटर में लिखते हो बेस्ट होता है वो, ठीक है। तीसरे वाले पैराग्राफ में आप लोग परिवार के और जो सदस्य होते हैं उनको अभिवादन या फिर प्रे या फिर ऐसे लिखते हो जैसे मेरे छोटे भाई विभोर को मेरा स्नेह, ऐसे करके ये सारी चीज़ें आप लोग लिखते हो। और फिर अपने हस्ताक्षर से पहले आप लोग जो है कुछ ये चीज़ लिखते हो जैसे आ, आपकी आज्ञाकारी पुत्री, आपका आज्ञाकारी पुत्र, क ख ग, ठीक है। सिग्नेचर वैसे अब होते नहीं है, लेकिन अब जो है आप लोग नाम ही लिखते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, मेरे पास एक पत्र है, पिताजी को छात्रावास के रहन सहन की जानकारी देने हेतु पत्र। अब देखो छात्रावास क्या होता है, आपका हॉस्टल। हॉस्टल के बारे में जानकारी देनी है पिताजी को, इसमें पत्र लिख रहे हैं। क्या करेंगे, देखिए मैं आपको सिंपल सी चीज़ बताती हूँ इस चीज़ में। आ, सबसे पहले आप लोग जो है अपना छात्रावास लिखोगे, कहाँ आप लोग रहते हो, ठीक है, क्योंकि आपको अपना एड्रेस लिखना पड़ेगा सबसे पहले, है ना। तो मैंने क्या करा, मैंने लिखा निर्मला छात्रावास, Nirmala convent senior secondary school, school लिख दिया, क्योंकि स्कूल आजकल देख रहे हो ना बोर्डिंग स्कूल हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो मैंने लिखा ऊपर सबसे पहले मैंने लिखूंगी निर्मला छात्रावास, और फिर उसके ही तुरंत नीचे लाइन में लिखूंगी Nirmala convent senior secondary school, और फिर उसके नीचे लिख दूंगी काठगोदाम, ठीक है, काठगोदाम लिख दिया। उसके बाद फिर एक लाइन छोड़ के क्या लिखी मैंने, मैंने लिखी डेट, दिनांक लिख दी मैंने, क्या लिख दी, कुछ भी लिख दो, ठीक है। जैसे आ, मैंने लिख दी चौबीस फरवरी फरवरी दो हज़ार चौबीस, ठीक है। वैसे तो एक्स एक्स लिखते हैं, जब आप बोर्ड एग्जाम में लिखोगे तो एक्स एक्स लिखोगे, बट अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग लिखेंगे। फिर आप लोग कोई भी एक लाइन छोड़ के फिर आप क्या करोगे, अपने मतलब संबोधन करोगे जिसको भी आप, जैसे इधर मैंने पिताजी को छात्रावास के रहन सहन की जानकारी हेतु पत्र है, तो फिर आप लोग इसमें लिख दोगे आदरणीय पिताजी, ठीक है, ये लिख दिया। अब इसके तुरंत नीचे हमने लिख दिया सादर चरण स्पर्श या सादर प्रणाम, ठीक है, कोई भी आप चीज़ लिख सकते हो, ठीक है। देखो औपचारिक पत्र में आपको विषय भी लिखना होता है, लेकिन इसमें आपको विषय नहीं लिखना होता है, ठीक है। सादर चरण स्पर्श या सादर प्रणाम। उसके बाद आप डायरेक्ट स्टार्ट कर दोगे, जैसे यहाँ पे लिखा है मैं यहाँ पर कुशलता पूर्वक पहुँच गई हूँ, मुझे छात्रावास में एक अच्छा कमरा भी मिल गया है।
छात्रावास का वातावरण बहुत शांत और सौम्य है। यहाँ हर समय यहाँ समय को विशेष महत्व दिया गया है। समय पर उठना, सोना, व्यायाम करना आदि यहाँ अनिवार्य है। यहाँ का खाना पौष्टिक एवं स्वादिष्ट है और तथा खाना खाने की व्यवस्था भी अति उत्तम है। छात्रावास में एक पुस्तकालय भी है। जब भी हमें समय मिलता है, हम वहाँ जाकर अध्ययन करते हैं। हमारे छात्रावास के प्रबंधक बहुत नेक दिल इंसान हैं। वह हम सब बच्चों से प्यार बहुत प्यार करते हैं। हम सब खाली समय में बैठकर अक्सर विभिन्न विषयों पर चर्चा करते हैं। इससे हमें एक दूसरे की संस्कृति जानने का अवसर भी मिलता है। अब मैंने दूसरी लाइन से स्टार्ट करना है, क्योंकि मैं यहाँ पे जो है थोड़ा सा अपने छोटे भाई बहन को प्रेम और माता जी को प्रणाम कहूँगी। तो यहाँ पे मैं दूसरी लाइन से स्टार्ट करा। आशा है इन सब बातों को पढ़कर आपको भी संतोष का अनुभव हुआ होगा। मेरी ओर से आप बिल्कुल चिंतन ना हो। आदरणीय माँ को सादर चरण स्पर्श, आपकी आज्ञाकारी। अब देखो, जैसे ही आपने चरण स्पर्श कर दिया, इसके बाद एक लाइन छोड़ के लिखेंगे आपकी आज्ञाकारी पुत्री क ख ग। ठीक है, अगर आपके टीचर कहती है कि अपना नाम लिख सकते हैं तो आप नाम लिख के आइए। अगर आपकी टीचर बोलती है कि सी बी एस ई के हिसाब से आपको क ख ग लिखना है नीचे लास्ट में नाम के बाद, तो आप लोग क ख ग लिख दोगे। ठीक है, तो अब देखो टीचर, मैं ये जो पत्र है पिताजी को छात्रावास की रहन सहन जानकारी है, तो इसमें मैंने क्या करा, सबसे पहले मैंने क्या करा, मैंने यहाँ पे लिख दिया निर्मला छात्रावास, Nirmala convent senior secondary school Kathgodam. इसके बाद मैंने क्या करा, मैंने एक लाइन छोड़ी, मैंने क्या लिखा, दिनांक लिख दी, मैंने लिख दी बीस फरवरी या फिर चौबीस फरवरी दो हज़ार चौबीस। और उसका फिर मैंने एक लाइन और छोड़ दी, मैंने लिख दिया संबोधन पिताजी को, जो प्राप्त करता है उसका संबोधन लिखेंगे। मैं लिख दिया आदरणीय पिताजी, और फिर नीचे मैंने लिख दिया सादर चरण स्पर्श। फिर मैंने लिख दिया मैं यहाँ कुशलता पूर्वक पहुँच गई हूँ। कंटेंट मैं आपको एक बार बता देती हूँ, मैं यहाँ कुशलता पूर्वक पहुँच गई हूँ, मुझे मैं छात्रावास में कुशलता पूर्वक पहुँच गई हूँ, मुझे छात्रावास में एक अच्छा कमरा भी मिल गया है। छात्रावास का वातावरण बहुत ही शांत और सौम्य है। यहाँ पर समय को एक विशेष महत्व दिया गया है। समय पर उठना, सोना, व्यायाम करना और खाना यहाँ के यहाँ अनिवार्य है। यहाँ का भोजन पौष्टिक यहाँ का भोजन पौष्टिक और स्वादिष्ट है तथा खाने खाने की व्यवस्था भी अति उत्तम है, है ना। फिर मैंने लिख दिया छात्रावास में एक पुस्तकालय भी है, जब भी हमें समय मिलता है हम वहाँ जाकर अध्ययन करते हैं। छात्रावास के प्रबंधक बहुत ही नेक दिल इंसान है, वह हम सब बच्चों से प्रेम करते हैं। उसके बाद लिख दिया कि हम सब अक्सर खाली समय में बैठकर अब विभिन्न विषयों के बारे में चर्चा करते हैं। इसे हमें इससे इससे हमें एक दूसरे की संस्कृति को जानने का मौका मिलता है। उसके बाद लिखा, आशा है इन सब बातों को पढ़कर आपको संतोष का अनुभव हुआ होगा। मेरी ओर से आप बिल्कुल चिंतन ना करें। आप साद माँ पूजनीय माँ या फिर आदरणीय माँ को सादर चरण स्पर्श या फिर सादर प्रणाम और फिर लिख दिया एक लाइन छोड़ के आपकी आज्ञाकारी पुत्री या आपका आज्ञाकारी पुत्र और क क ख। ठीक है? तो बस इतना सा आपको चीज़ करनी है और कुछ नहीं करना है है ना? चलो डियर स्टूडेंट अब हम लोग जो है बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट टॉपिक की ओर, जो कि है विज्ञापन लेखन। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है विज्ञापन लेखन। अक्सर बच्चे इसमें गलतियाँ करते हैं, अक्सर अच्छी तरह विज्ञापन फॉर्म नहीं कर पाते हैं और कोई भी टीचर हो, एक दो नंबर तो काट के चले ही जाते हैं। ठीक है तो चलिए फटाफट मैं आपको आज ऐसी ट्रिक बताऊँगी विज्ञापन लेखन की कि अगली बार से आप विज्ञापन लेखन बनाएँगे तो कभी गलत नहीं होगा और हमेशा फुल नंबर मिलेंगे। देखिए जैसे विज्ञापन लेखन एडवर्टीजमेंट जब आपको बनाना होता है। हम्म ये सारी चीज़ें आती हैं आपकी क्रिएटिव एक्सप्रेशन में। ठीक है, इसमें जो है आप लोग जब विज्ञापन लेखन वगैरह बनता है डियर स्टूडेंट तो इसमें क्या होता है, जब आप विज्ञापन, कुछ भी चीज़ विज्ञापन वगैरह बनाते हो तो इसमें जो है आप एक फॉर्मेट में बनाते हो। आप देखते हो टीवी में कितने एडवर्टीजमेंट आते हैं, कितना वो आते हैं, है ना? वो एडवर्टीजमेंट कैसे होने चाहिए? एडवर्टीजमेंट ऐसे होने चाहिए कि भाई अगर इंसान उसको देखे तो इतने अट्रैक्ट हो उससे और वो क्या करे, तुरंत उसको खरीद ले, है ना? ऐसे एडवर्टीजमेंट आपके होने चाहिए, ठीक है? तो भाई विज्ञापन विज्ञापन सबसे पहले है क्या? विज्ञापन का अर्थ होता है वे विशेष जानकारी देना, है ना? आप टीवी में देखते होंगे ना, कायम चूरन खाइए, आज ही पेट को साफ करिए, आज ही पेट की सारी समस्या सही करें, है ना? तो ये सारे एडवर्टीजमेंट ऐसे होते हैं जिससे इंसान डायरेक्ट आकर्षित हो जाता है और क्या करता है, सीधे दुकान जाता है उसको खरीदने। ऐसे एडवर्टीजमेंट इतने ज़्यादा आपके अच्छे होने चाहिए। एडवर्टीजमेंट में ध्यान रखने वाली बातें क्या होती है, देख लीजिए। सबसे पहले कम से कम शब्दों का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले इतना ज़्यादा शब्दों से आपको भरना नहीं, क्योंकि कोई भी इंसान होगा वो ये नहीं चाहेगा कि भाई वो पढ़ते रहे शब्द, उसको एकदम क्विक माइंड में जाना चाहिए कि भाई हाँ ये है प्रोडक्ट और उसको समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है। कम से कम शब्दों का प्रयोग होना चाहिए, भाषा सरल, आकर्षक और प्रभावपूर्ण होनी चाहिए। भाषा आपकी सरल होनी चाहिए कि इंसान समझ पाए, ये नहीं कि बहुत ही कठिन कठिन शब्द इस्तेमाल कर रहे, ठीक है। आकर्षक होनी चाहिए जिससे इंसान फटाफट आकर्षित हो, जैसे पोएट्री लाइन टाइप की लिख दी है ना, और जो ऐसी लाइन जो कि इंसान के ऊपर कुछ प्रभाव छोड़े, उसको इतना मजबूर कर दे कि उसको बाजार जाना पड़े उस प्रोडक्ट को लाने के लिए, ठीक है। रंगीन और आशा आकर्षक और बड़े चित्रों का प्रयोग अवश्य होना चाहिए, ठीक है। इनका प्रयोग होना चाहिए, तो इससे क्या होता है आपको और भी अच्छा लगता है विज्ञापन जो भी आप बनाते हैं।
ठीक है? और उपभोक्ता को आकर्षित करने वाले शब्द जैसे धमाका, छूट, सेल, मुफ़्त आदि का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है? और जैसे जिन प्रोडक्ट से इंसान आकर्षित होता है, क्या चाहिए लोग को आकर्षित होने चाहिए चाहिए सेल। भाई सेल लगी है, आज ही खरीद दिया तो फट से इंसान जाएगा ना खरीदने। और अगर आपने लिया जैसे धमाका, अब इस, इसके साथ एक और फ्री, है ना, ऐसे करके मुफ़्त मुफ़्त मुफ़्त, है ना, तो ऐसे शब्दों का आपको प्रयोग करना होता है विज्ञापन लेखन में, ठीक है। तो देखिए डियर अब जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, आपको सपोज़ मान लो कुछ जादुई चूर्ण वगैरह, मैं मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, आपको एक जो है उत्सव छाता में विज्ञापन बनाना है, ठीक है। अब आपने क्या करा, आपने सबसे पहले, मैं आपको फॉर्मेट बता रही हूँ, सबसे पहले आप एक बॉक्स बनाओगे, अच्छा सा बॉक्स क्लीन, क्योंकि विज्ञापन जब भी है तो वो बॉक्स के अंदर होना चाहिए। बॉक्स में बनाया। अब आपने क्या करा, अब आपने जो है यहाँ पे विज्ञापन बनाने का सही तरीका देखिए। विज्ञापन में सबसे पहले क्या करना है, ऊपर से आप कुछ हेडिंग डाल दो, नॉर्मल सी हेडिंग, जैसे मैंने डाली उत्सव छाता, थोड़ा रंगीन रंगीन कर दिया आपने अच्छी तरह कलर से, ठीक है। अब देखो अब क्या करना है आपको, आप एक बड़ा सा बॉक्स बनाओ, उसके अंदर बॉक्स के अंदर एक बड़ा सा बॉक्स बनाओ जिसमें आप लोग चित्र बनाओगे, क्लीन होना चाहिए आपका विज्ञापन। उसके अंदर आपने थोड़ी छाता वगैरह हर चीज़ बनाई, ठीक है। उसके बाद बगल में अच्छे अच्छे कोटेशन, अच्छे अच्छे बादल टाइप के होते हैं वो सब बनाए, उसमें लिख दिया आ, हर रंग में उपलब्ध, हर रंग हर आकार में उपलब्ध, बरसात के मौसम को बनाइए खुशनुमा, है ना, ऐसे करके आपने लिख दिया। अब उत्सव छाता ती, अब उत्सव छाता में तीस परसेंट छूट, तो छूट और सेल ऐसे शब्दों का आप लोग करिए। अब हर बारिश उत्सव छाता के संग, ऐसे करके आपने इस्तेमाल कर दिया, और सभी स्टोरों में उपलब्ध, ऐसे करके भी आपको नीचे लिख देना है, ठीक है। अब जैसे मान लो कि भारत सरकार ने कहा कि भाई जल को सेव करो, पानी को सेव करो, तो आप कैसे बनाओगे, है ना। तो आपने क्या करा, आपने थोड़ी पानी की बूंद वगैरह बना दी, उसमें थोड़ा पेड़ वेड़ सूरज वगैरह बना दिया, तो इससे क्या होगा, ऐसा लगेगा कि भाई पानी नहीं होगा तो फिर आपका जीवन नहीं होगा, है ना। तो इसलिए आपको क्या करना है, ऐसी चीज़ बनानी है जिससे कि डायरेक्ट अट्रैक्ट हो यूज़र। और उसमें फिर आपको क्या करना है, आ, फिर आपने थोड़ी कोटेशन लिख दी, जल के बिना जीवन नहीं है, इसीलिए अगर भविष्य में जीना चाहते हो तो पानी को बचाओ, जल से जीवन पूरा होगा, इसके लिए जल को बचाना होगा, ऐसे करके राइमिंग तरीके से थोड़ा सा बनाओ, है ना। और उसका फिर जल को बचाने के तरीके लिख दो, है ना। दांत साफ करते समय पानी खुला ना छोड़े, और फ़िल्टर से बचा हुआ फ़िल्टर से बचा हुआ पानी अन्य चीज़ों में जैसे पौधों को डालने के लिए इस्तेमाल करें, है ना। और फिर नीचे से लिख दिया भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी, अधिक जानकारी के लिए कोई भी नंबर आप छाप दो और मनगढ़ंत दस डिजिट होनी चाहिए, ठीक है। और इस नंबर पर कांटेक्ट करें, ऐसे करके आपको विज्ञापन बनाने होते हैं, ठीक है। ये चीज़ तो अब आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है।
तो डी विज्ञापन लेखन भी मैंने आपको सिखा दिया है। अब मैं आ जाती हूँ अपठित gadyansh में। देखो, apathit gadyansh एक ऐसा टॉपिक है आपका हिंदी ग्रामर का मतलब साहित्य में भी नहीं आता, रीडिंग सेक्शन में आता है आपका। इसमें क्या होता है, आप जो है apathit gadyansh के उत्तर एकदम पॉइंट टू पॉइंट नहीं लिख पाते हो, है ना। और कभी कभी ऐसा भी आ जाता है वोकैबुलरी से पूछा हो क्वेश्चन की इस apathit gadyansh से एक शब्द निकाल के बताइए जिसका अर्थ ये होता है, ठीक है, तो आप लोग वो कर नहीं पाते हो, ठीक है। तो अब मैं आपको कुछ विज्ञान वो दूँगी apathit gadyansh जो आप लोग मेरे साथ सॉल्व करोगे। apathit काव्यांश भी मैं आपको दूँगी साथ ही में, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कुछ apathit gadyansh। ये देखिए, सबसे पहले यहाँ पे आपको दिख रही है एक अनसीन पोयम जो कि है आपकी apathit काव्यांश। मैंने तो वैसे apathit gadyansh लिखा था, लेकिन मैंने सोचा काव्यांश का भी आपको रिवीजन करा देते हैं, because काव्यांश में तो बच्चे और भी ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। पहला आपकी पोएम है यहाँ पे, ध्यान ध्यानपूर्वक इस पोएम को सब बच्चे पढ़ेंगे। मैं इसको थोड़ा जूम कर देती हूँ आप सबके लिए। ये देखिए, ये देखिए, हाँ, इसको पढ़िए आप। रेशम जैसी हंसती खिलती नभ से आई एक किरण, फूल फूल को मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। मैं आपको पोएम पढ़ के बता रही हूँ, उसके बाद फिर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगी, क्वेश्चन हम लोग साथ में सॉल्व करेंगे। रेशम जैसी हंसती खिलती नभ से आई एक किरण, फूल फूल को मीठी मीठी खुशियाँ लाई एक किरण। पड़ोसी पर, परी ओस की कुछ बूंदें झिलमिल झिलमिल पत्तों पर, उनमें जाकर दिया जलाकर जीव मुस्क मुस्काई एक किरण। लाल लाल थाली सा सूरज जब उठकर आया पूरब में, फिर सोने के तारों जैसी नभ में छाई एक किरण। बदल गया जग एक किरण से, चिड़िया गाती गीत चली, हवा चली हिल उठे पेड़ सब, सबको भाई एक किरण। अब आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन में, ठीक है। देखो एक बार पढ़ लिया, आप देखो क्वेश्चन ना, क्वेश्चन जब हम लोग सॉल्व करते हैं, आप लोग हर एक चीज़ पढ़ो लाइन, ठीक है, और हर एक लाइन से ही आपका क्वेश्चन बन रहा है, क्योंकि क्वेश्चन जो है इससे ही बनेंगे। ये बात सबको क्लियर होनी चाहिए, क्वेश्चन आपके काव्यांश से ही बनने वाले हैं, मतलब इतना जो आपको पोएट्री दी है इसी से आपके क्वेश्चन बनने वाले हैं, तो इसी को ध्यान से पढ़ना होता है, ठीक है। अब देखो पहला क्वेश्चन है, कवि ने किरण को किसकी जैसी हंसती खिलती बनाया है? पहली लाइन में देखो, रेशम जैसी हंसती खिलती, तो यहाँ पे क्या होगा आंसर? रेशम जैसी। उगता हुआ सूरज कैसे लग रहा है? उगता हुआ सूरज कैसे लग रहा है? अब देखो यहाँ पे, ये देखो, लाल लाल थाली सा सूरज जब उठकर आया पूरब में, ठीक है, लाल लाल थाली सा, ठीक है, तो देखो लाल लाल थाली सा ख हो गया इसका। उसके बाद किस कि, किसके आने से जग बदल गया? देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, बदल गया जग एक किरण से, किससे बदला? एक किरण के कारण, ठीक है? तो यहाँ पे होगा सूर्य किरण के, ठीक है? तो तीसरे का हो गया घ। लाल लाल थाली सा सूरज पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देखो, ध्यान से देखो, लाल लाल थाली सा सा आ गया उपमा अलंकार, डायरेक्ट लगाओ। तो यहाँ पे हो जाएगा ग, उपमा अलंकार, ठीक है? उसके बाद देखो, यहाँ पे नेक्स्ट है, नभ का पर्यायवाची नहीं है। नभ नभ मतलब क्या होता है? गगन, आकाश, अंबर, अवनी नहीं होता। तो बस ग हो गया। बस थोड़ा सा एक वोकेबलरी का क्वेश्चन आता है, सबको आना चाहिए, इसलिए मैं कहती हूँ वोकेबलरी स्ट्रॉन्ग करो अपनी, शब्दकोश बढ़ाओ, ठीक है? तो इस तरह मैंने एक आपको अनसीन पोएट्री करा दी है, बहुत सिंपल होती है अनसीन पोएट्री, ज़्यादा कुछ करना होता नहीं है इनमें, ठीक है? चलिए अब बढ़ते हैं यहाँ पे अनसीन पैराग्राफ में, जो सॉरी अनसीन पैसेज में, तो कि यहाँ पे मैंने अनसीन पैसेज भी आपके लिए रखा है, तो हम लोग इसको भी जो है ध्यान से पढ़ेंगे। एक मिनट स्टूडेंट, मैं इसको सही करती हूँ, ये कुछ गड़बड़ हो जा रहा है आजकल सिस्टम हमारा, तो इसलिए उसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहती हूँ कि बीच में कुछ गड़बड़ हो जाते हैं। हम्म चलिए इसको पढ़ते हैं, आखिर अनसीन पैसेज में क्या कहा गया है देख लेते हैं। कर्तव्य पालन और सत्यता में बड़ा घनिष्ठ संबंध है। जो मनुष्य अपना कर्तव्य पालन करता है वह अपने कामों और वचनों में सत्यता का बर्ताव भी रखता है। सत्यता ही एक ऐसी वस्तु है जिससे इस संसार में मनुष्य अपने कार्यों में सफलता पा सकता है, क्योंकि संसार में कोई काम झूठ बोलने से नहीं चलता। झूठ की उत्पत्ति उत्पा उत्पत्ति पाप कूट कूटलता और कायरता से होती है। झूठ बोलना कई रूपों में दिखाई पड़ता है, जैसे चुप रहना, किसी बात को गड़ा चढ़ा कर कहना, किसी बात को छिपाना, झूठ मूठ दूसरों में दूसरों की हाँ में हाँ मिलाना। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो मुँह देखी बातें बनाया करते हैं, पर करते वही हैं जो उन्हें रुचता है। ऐसे लोग मन में समझते हैं कि कैसे सबको मूर्ख बनाकर हमने अपना काम कर लिया, पर वास्तव में वह अपने को ही मूर्ख बनाते हैं और अंत में उनकी पोल खुल जाने पर समाज के लोग उनसे घृणा करते हैं। तो ये है आपका अनसीन पैसेज जो कि मैंने आपको पूरा पढ़ के बता दिया, ठीक है, apathit gadyansh. अब देखिए पहला क्वेश्चन, कर्तव्य पालन और डैश में बड़ा घनिष्ठ संबंध है, कर्तव्य पालन और सत्यता में। पहली लाइन से बनाया ये क्वेश्चन, तो सत्यता इसका हो गया घ आंसर। झूठ की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किससे नहीं होती? तो यहाँ पे देखो झूठ की उत्पत्ति पाप, कूटलता और कायरता से होती है। तो पाप भी है, कूटलता, कू, कूटी, कूटिलता, कूटलत, कूटिलता भी है, कायरता भी है, सत्यता से नहीं होती झूठ की उत्पत्ति। तो यहाँ पे हो जाएगा सत्यता। तो यह है घ। जो मनुष्य कर्तव्य पालन करता है वह, जो मनुष्य, देखो दूसरी लाइन, जो मनुष्य कर्तव्य पालन करता है वह अपने कामों और वचनों से में सत्यता का बर्ताव भी रखता है। तो यहाँ पे देखो पहला क ही इसका सही आंसर है। ठीक है, अब देखो नेक्स्ट में आगे बढ़ते हैं। ये देखो निम्नलिखित में से भाववाचक संख्या नहीं है, संज्ञा नहीं है। देखा मैंने कहा था ग्रामर के क्वेश्चन आते हैं दो तीन। भाववाचक संज्ञा कौन सी नहीं है? घृणा, पाप, सत्यता या संसार। संसार ये भाववाचक संज्ञा नहीं है। ठीक है, अब नेक्स्ट आते हैं गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होना चाहिए, है ना? सत्य पालन, झूठ और कर्तव्य पालन, झूठ कर्तव्य पालन और सत्यता या झूठ के रूप। तो देखो यहाँ पे कर्तव्य पालन और सत्यता, क्योंकि इसमें आपको कर्तव्य पालन और सत्यता के बारे में बताया है ना। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, ख होगा। तो इस तरह हमने जो है यहाँ पे आपको जो है पूरा गद्यांश का उचित शीर्षक का भी मैंने बता दिया है। तो इस तरह हमारा हो चुका है ये पूरा जो गद्यांश है पूरा। अब देखिए मेरे पास एक और रिवीजन के लिए है आपके पास यहाँ पे बी पार्ट। किसी भी देश या समाज की उन्नति का आधार स्तंभ वहाँ के निवासियों की सच सच रीत्रा रीत्रता और परिश्रमशीलता तथा उनके नैतिक मूल्य होते हैं। हमारे देश ने ही विश्व को मानवता, नैतिकता और सदाचार का पाठ पढ़ाया था। आज पूरे देश में चारों ओर स्वार्थ, लोभ और बेईमानी का बोलबाला है बोलबाला है। इसी कारण आज भ्रष्टाचार रूपी रोग सभी सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक क्षेत्रों में एक असाध्य रोग की भांति अपने जड़ें जमा चुका है। मर्यादा से हटकर स्वार्थपूर्ण दूषित आचरण से आचरण ही भ्रष्टाचार कहलाता है। स्वार्थ लिप्सा भ्रष्टाचार की जननी है और भौतिक ऐश्वर्य इसका जनक है। आज देश में भ्रष्टाचार का ही बोला बोल बोलबाला है। कोई भी कोई भी विभाग इससे अछूता नहीं है। भाई भतीज भतीजवाद, मिलावट, अनुचित ढंग से मुनाफ मुनाफाखोरी करना, चोर बाजारी करना, सरकारी साधनों का उचित प्रयोग भ्रष्टाचार के प्रमुख कारण है। इसके कारण आज हमारे समाज का पतन होता जा रहा है। इसकी जड़ें हमारे देश में खोखला, हमारे देश को खोखला करती जा रही है। कठोर कानूनी नियंत्रण एवं आत्मा आत्मा, आत्मानुशासन आत्मानुशासन द्वारा ही इसी, इस समस्या का समाधान किया जा सकता है। तो अब देखो डियर स्टूडेंट, यहाँ पे सबसे पहले कौन सा रोग सामाजिक, राजनीतिक तथा धार्मिक क्षेत्रों में एक असाध्य रोग की भांति अपनी जड़ें जमा चुका है? जब जैसे कि आप पढ़ ही चुके हैं भ्रष्टाचारी रूपी रोग, तो यहाँ पे आपका सही आंसर है ख। मर्यादा से हटकर स्वार्थपूर्ण दूषित आचरण क्या कहलाता है? देखो यहाँ पे स्वास्थ्य सही, यहाँ पे साफ लिख रखा है कि मर्यादा से हटकर, यहाँ पे देखो ध्यान से देखो, मर्यादा से हटकर स्वार्थपूर्ण दूषित आचरण ही भ्रष्टाचार कहलाता है। तो यहाँ पे आ गया आपका ख, फिर से भ्रष्टाचार। भ्रष्टाचार का जनक किसे माना गया है? तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या लिख रखा है, भौतिक और ऐश्वर्य, भौतिक ऐश्वर्य। तो यहाँ पे आ जाएगा भौतिक ऐश्वर्य को, ठीक है, क्योंकि स्वार्थ लिप्सा इसकी जननी है, यानी कि माँ। सचरित सचरित्र का संधि विच्छेद कीजिए। सचरित्र का मैंने कहा ना थोड़े से ग्रामर के क्वेश्चन आएँगे। सचरित्र, तो देखो इसमें सबसे पहले क्या हो जाएगा इसमें, सच और चरित्र, ठीक है, तो यहाँ पे आपका क उत्तर सही है, ठीक है। तो अब देखो नेक्स्ट आ जाते हैं हम लोग सत्य चरित्र। नेक्स्ट आ जाता है डियर स्टूडेंट, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक क्या हो सकता है? क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या बताया है, यहाँ पे आपको भ्रष्टाचार के बारे में बताया है, है ना, हर भ्रष्टाचार के बारे में। तो भाई बिता भतीजावाद या फिर राजनीति, भ्रष्टाचार या सदाचार, तो इसका होना चाहिए भ्रष्टाचार, ठीक है, टॉपिक आपका। तो इस तरह डियर स्टूडेंट हमारा ये गद्यांश भी पूरा होता है। तो I hope that आपको जो है मज़ा आया होगा, क्योंकि आज के सेशन में हमने इतने अच्छे अच्छे टॉपिक क्लियर करे हैं, आपने इतनी अच्छी अच्छी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करें हैं सिर्फ छब्बीस मिनट में, जो आपको आपके एग्ज़ाम में हिंदी के पेपर में जो भी आपका ग्रामर में आता है वो आप आराम से कर लोगे। तो thank you so much dear student for watching the video. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, फटाफट सब्सक्राइब कर दो ताकि हम लोग और भी ऐसे ऐसे वीडियोस आपके लिए लेकर आए। Thank you so much.